हैं और किस जगह पे कितना मेजरमेंट रखते हैं। तो आप सब पूरा video देखें और मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल बटन को दबा दे ताकि कोई भी video अपडेट करे तो नोटिफिकेशन आपको मिले। तो ये मेरा साइज हो गया, ये साइज़ हो गया पैंट का, double pleat pant का। तो ये आपका कमर हो गया, वेस्ट हो गया, ये कमर हो गया और ये हिप हो गया चालीस इंची, लंबाई चालीस इंची है और इन साइड जो है वो भी तीस इंची है और मोहरी जो है बटन जो है वो सत्रह इंची है और नी जो है घुटना वो उन्नीस इंची है और थाई जो है वो अट्ठाईस इंची है। ठीक है, तो ये मेरा मेजरमेंट हो गया। तो पहले आपके पास अगर कपड़ा कम है तो आप यहाँ से निशान लगाएं। ठीक है, तो मैं ज़्यादा कपड़ा इधर लिख लिया हूँ इसलिए मैं थोड़ा नीचे करके निशान लगा रहा हूँ, ये मेरा ज़्यादा कपड़ा है। तो पहले एक सीधा निशान लगा लेंगे। सीधा निशान लगाने के बाद में आप एक इंची जो है इंची टेप से एक इंची ऊपर छोड़ करके आपको ये लंबाई का लगाना है। लंबाई कितना है इसका, चालीस इंची है। तो ये चालीस इंची के ऊपर निशान लगा देंगे और तीन इंची दबाव देंगे मोहरी में। तो एक दो तीन यानी फोर्टी थ्री पे निशान लगा देंगे, ये आपका मार्जिन हो गया। उसी तरीके से यहाँ पर भी एक निशान लगा लेंगे, ये आपका चालीस इंची हो गया प्लस तीन इंची मार्जिन हो गया। उसके बाद में यहाँ से इन साइड जो है वो तीस इंची है, तो ये साढ़े तीस के ऊपर एक निशान लगा देंगे और इसका जो आधा करके, इसका आधा करके इसके बाद में दो इंची ऊपर निशान लगा लेंगे। तो आप यहाँ से इंची टेप ऊपर रखिए और ये तेईस के ऊपर हो गया, ये तेईस के ऊपर हो गया, ये सीधा निशान कर लेंगे। इसके बाद में ये निशान जो है वो पूरा सीधा लगा लेंगे। ये निशान आपका सीधा हो गया। अब इसका थाई है तो यहाँ से एक इंची हटा करके और थाई का है चौदह, यानी डबल होता है चौदह दूना अट्ठाईस। उसके बाद में इसको डबल ऐसे करके फिर यहाँ से सेंटर कर लेंगे। सेंटर करने के बाद में देखिए यहाँ से ये सेंटर हो गया। तो फिर यहाँ से ये किनारे तक ये नौ आ रहा है तो नौ के ऊपर एक निशान लगा देंगे। आपको ये लाइन पूरा ऊपर से लेकर के नीचे तक सीधा कर लेना है।
ये सीधा हो गया। अब आपको क्या करना है, इसका है चालीस इंची हिप है तो इसका पौने दो इंची ये निकालेंगे, राउंड का जो है पौने दो इंची निकालेंगे। और फिर ये अगर आपको ये समझ में नहीं लग रहा है ये पौने दो किस हिसाब से निकालें, तो इससे पहले मैं सामना प्लेन का वीडियो बना के डाला हूँ, तो उसमें इसका हिसाब मैं बता दिया हूँ, तो आप वो मेरा वीडियो देखिए। उसके बाद में जैसे सामना प्लेन होता है तो यहाँ से क्रॉस करते हैं, उसमें क्रॉस नहीं करना है। उसके बाद में ये नी है उन्नीस इंची, तो ये पौने पाँच और ये साढ़े नौ, और बटन है सत्रह, तो सवा चार साढ़े आठ। ये पूरा सीधा निशान लगाना है। उसके बाद में यहाँ से ये वाला स्केल, उसके बाद में ये वाला स्केल लगाना है। ये आपका आपको पूरा अच्छी, उसके बाद में पूरा अच्छी तरीके से देख लेना है से आपका पॉइंट का जो है, यहाँ देखिए आपको पॉइंट देखने में ही पता चल जाएगा से इसका शेप कैसा है। अगर ऐसा ना हो कि यहाँ पे कम हो जाए और यहाँ पे ज़्यादा हो जाए तो वो पॉइंट क्या होता है, बेली शेप में हो जाता है। तो इसलिए जो प्लेट वाला पॉइंट होता है वो ज़्यादा करके थाई में ज़्यादा रहता है और मोहरी में कम रहता है और फिर घुटना में भी ज़्यादा रहता है। तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। अब यहाँ पे हो गया, अब थाई में प्लेट वाला पॉइंट है, यहाँ थाई घुटना में है जो ना आप ज़्यादा छोटा रख देंगे तो देखने में अच्छा नहीं लगेगा। जैसे मोटे साइज़ का हो गया, बड़े साइज़ का हो गया, उसमें ज़्यादा करके वो लूज के लिए पैंट पहनते हैं, तो यहाँ पर भी आपको लूज ही देना है और थाई में भी लूज ही देना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका। अब यहाँ से क्या करना है, ये पौने दो इंची आपको छत्तीस से लेकर के और साठ तक ये पौने दो इंची, पौने दो इंची ही दीजिएगा। अगर छत्तीस से नीचे आ गया तो वो डेढ़ इंची दीजिएगा।
ठीक है। और ये ये साठ आ गया तो इसमें वन सेवेंटी फाइव, ठीक है, यानी ये साठ तक पौने दो इंची रहेगा प्लेट। और जो सिंग छत्तीस से नीचा रहेगा, बत्तीस हो गया, चौंतीस हो गया, आपको तीस हो गया, अट्ठाईस हो गया, उसमें अगर प्लेट रखना है तो डेढ़ इंची रखेंगे। तो ये आपका हो गया वन पॉइंट सेवेंटी फाइव, यानी पौने पौने दो इंची हो गया ये। तो इसको क्या करना है, अब इसमें भी आपको ये जो लाइन हो गया यहाँ से दो तीन इंची नीचे तक इसको सीधा करना है, जैसे अढ़ाई इंची, साढ़े दो इंची नीचे रखना है ये। इसका सेंटर जो थाई का मार्क होता है इससे तीन इंची, साढ़े दो इंची, तीन इंची इतना ही रहता है। तो ये आपका यहाँ तक हो गया। उसके बाद में आपको ये डेढ़ इंची का एक निशान लगाना है और फिर ये एक इंची का। तो इसको क्या करना है, आपने ये निशान सीधा लगाना है। यहाँ से ये साढ़े तीन इंची है तो यहाँ से भी साढ़े तीन इंची दे करके ये निशान लगाना है। और फिर ये निशान थाई के जो निशान है यहाँ तक रखेंगे, ठीक है। तो ये एक इंची रखेंगे और डेढ़ इंची जिसमें रखे हैं उसमें पौना इंची रखेंगे, ठीक है। जो छत्तीस से नीचे आएगा, ये छत्तीस साइज़ का हो गया डेढ़ इंची और ये साठ साइज़ तक हो गया पौने दो इंची। तो ये आपका मुकम्मल हो गया। उसके बाद में आपको कमर का नाप लेना है। तो यहाँ से आप यहाँ तक नापेंगे और फिर यहाँ से उठा के इंची टेप यहाँ रखेंगे, फिर यहाँ से यहाँ रखेंगे और यहाँ से उठा के फिर यहाँ रखेंगे, यहाँ से फिर ये रखेंगे। जैसे ये मेरा हो गया सवा पाँच इंची, तो फिर मैं यहाँ से सवा पाँच इंची रख करके ये सात इंची हो गया, तो फिर सात इंची मैं यहाँ रख दिया। यहाँ से मुझे अड़तीस चाहिए तो ये साढ़े नौ हो गया प्लस ये साढ़े दस हो गया। ये बहुत ही आपको आसान तरीके से मैं बता रहा हूँ कि कोई भी अगर प्लेट वाले पॉइंट हो तो उसको आप किस तरह काटेंगे। उसके बाद में आपने ये डेढ़ इंची एक लाइन देना है और यहाँ से साढ़े सात इंची, ये आपका तैयारी आएगा इतना।
ठीक है। तो आप कोई भी अगर नॉर्मल जो प्लेट वाली pant cutting कर रहे हैं तो आप इसी तरीके से कीजिए। अब इसमें क्या होता है, प्लेट वाले में क्या होता है, ज़्यादा करके मोटे आदमी होते हैं, साइज़ बड़ा होता है, तो उसमें क्या करते हैं, हाफ इंची डाउन कर देते हैं। हाफ इंची डाउन करने से क्या होता है, सामने जो है, क्योंकि पेट जो है ना वो नीचे लटका हुआ रहता है, तो यहाँ पे इसे नम आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे इसे नम आ जाएगा। तो इसलिए हाफ इंची अगर ये आप सीधा कर ले रहे हैं, अगर आपको क्रॉस भी करना है, डाउन करना है, तो आपको यहाँ से लेकर के मारी के लगाना है। और ये वाला स्केल नहीं लगाना है, ठीक है, ये वाला स्केल नहीं लगाना है, हल्का सा राउंड लेकर के यहाँ से लगाना है। तो ये आ गया आपका पॉइंट हो गया प्लेट, ये आपका प्लेट का पॉइंट हो गया। तो आप कोई भी pant cutting कर रहे हैं, ये आपका अड़तीस साइज़ का हो गया। तो ये आपका इसी हिसाब से आप कोई भी प्लेट वाली pant cutting करिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। आपको अगर कोई दिक्कत है कहीं पे तो आप ज़रूर मुझे कमेंट में बताइए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। तो चलिए मैं रखता हूँ, ओके बाय।